Hello future doctors, most welcome to our channel. आप सभी को बहुत बहुत बधाई हो क्योंकि गवर्नमेंट MBBS कॉलेज की सात हज़ार चार सौ छप्पन सीटें इंक्रीज हो चुकी हैं 2023 सेशन के लिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे आप सभी की सीटों के बारे में जो इंक्रीज हुई हैं, लास्ट ईयर के कंपैरिजन में कितनी सीटें इंक्रीज हुई हैं, इससे कट ऑफ पर क्या असर पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों सात हज़ार चार सौ छप्पन सीटें इंक्रीज हो जाना कोई छोटी बात नहीं होती है। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी से बात करना चाहूँगा कि 2022 में टोटल MBBS की सीटें जो थी वो थी इक्यानवे हज़ार नौ सौ सत्ताईस, जिसमें से अड़तालीस हज़ार बारह सीटें गवर्नमेंट MBBS की सीटें थी। लेकिन 2023 में यही सीटें इंक्रीज होकर एक लाख छः हज़ार एक सौ तिरासी हो चुकी हैं, जिसका प्रूफ आप एनएमसी की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। काउंसलिंग तक ये सीटें और भी इंक्रीज होने वाली हैं। इसका मतलब दोस्तों 2023 की कट ऑफ कम होने वाली है। अब कितनी सीटें कम होगी, कितना कट ऑफ कम होगा, उसको भी बता देता हूं। देखिएगा, आपका जो एग्जाम हुआ उसके अंदर टोटल कैंडिडेट 21 लाख से अधिक थे, लेकिन जो सीटें इंक्रीज हो रही हैं, बार-बार हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का कहना है कि देखिए डॉक्टर्स की ज़रूरत है, उसको देखते हुए दोस्तों जब काउंसलिंग स्टार्ट होगी तब तक दस हज़ार सीटें इंक्रीज हो चुकी होंगी। उसको देखते हुए कट ऑफ कम होगी। जो जनरल कैटेगरी की कट ऑफ होगी वह तकरीबन 590 के आसपास रहने वाली है। इस न्यूज़ से आपको कितना प्रसन्नता हुई है, साथ ही एनएमसी बिल लागू हो जाए तो 20% सीटें और भी बढ़ जाएंगी। अगर आप चाहते हैं एनएमसी बिल 50% नियम लागू हो या नहीं लागू हो, नीचे कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय लिखकर बता सकते हैं। साथ ही वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। इसी तरह की जानकारियों के लिए आगे बढ़ते रहें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।